सम्राट अकबर, जिनके पास कोई पुरुष उत्तराधिकारी नहीं है, प्रार्थना करने के लिए तीर्थ यात्रा करते हैं कि उनकी पत्नी जोधाबाई एक बेटे को जन्म दे। बाद में एक नौकरानी सम्राट को उसके बेटे के जन्म की खबर देती है। अपनी प्रार्थनाओं का जवाब मिलने पर बहुत खुश होकर अकबर ने नौकरानी को अपनी अंगूठी दी और उसे वह सब कुछ देने का वादा किया जो वह चाहती थी। बेटा, राजकुमार सलीम, बड़ा होकर बिगड़ैल, चंचल और आत्मभोगी बन जाता है। उसके पिता उसे साहस और अनुशासन सिखाने के लिए युद्ध के लिए भेजते हैं। चौदह साल बाद सलीम एक प्रतिष्ठित सैनिक के रूप में लौटता है और उसे दरबारी नर्तकी नादिरा से प्यार हो जाता है, जो उस नौकरानी की बेटी है जो सम्राट को अपने बेटे के जन्म की खबर देती थी, जिसका नाम सम्राट ने अनारकली रखा है, जिसका अर्थ है अनार का फूल। इस रिश्ते की खोज ईर्ष्यालु बहार द्वारा की जाती है, जो एक उच्च पद की नर्तकी है, जो चाहती है कि राजकुमार उससे प्यार करे ताकि वह एक दिन महारानी बन सके। सलीम का प्यार जीतने में असफल होने पर वह अनारकली के साथ उसके वर्जित रिश्ते को उजागर करती है। सलीम अनारकली से शादी करने की गुहार लगाता है, लेकिन उसके पिता इनकार कर देते हैं और अनारकली को कैद कर लेते हैं, क्योंकि उसने सलीम को ठुकराने से इनकार कर दिया। सलीम ने विद्रोह किया और अकबर का सामना करने और अनारकली को बचाने के लिए एक सेना एकत्र की। युद्ध में पराजित सलीम को उसके पिता ने मौत की सजा सुनाई, लेकिन उसे बताया गया कि अगर अनारकली, जो अब छुपी हुई है, को उसकी जगह मरने के लिए सौंप दिया जाए तो सजा रद्द कर दी जाएगी। अनारकली ने राजकुमार की जान बचाने के लिए खुद को समर्पित कर दिया और उसे जिंदा दफनाकर मौत की सजा दी गई। अपनी सजा पूरी होने से पहले वह सलीम की काल्पनिक पत्नी के रूप में उसके साथ कुछ घंटे बिताने की विनती करती है। उसका अनुरोध स्वीकार कर लिया गया है, क्योंकि वह सलीम को नशीली दवा देने के लिए सहमत हो गई है ताकि वह उसकी कब्र में हस्तक्षेप न कर सके। जैसे ही अनारकली को दीवार में कैद किया जा रहा था, अकबर को याद आया कि उस पर अभी भी उसकी मां का एहसान है, क्योंकि वह वही थी जिसने उसे सलीम की खबर दी थी। जन अनारकली की मां अपनी बेटी की जिंदगी की गुहार लगा रही है। बादशाह का हृदय परिवर्तन हो गया है, लेकिन यद्यपि वह अनारकली को रिहा करना चाहता है, लेकिन अपने देश के प्रति अपने कर्तव्य के कारण वह ऐसा नहीं कर सकता। इसलिए वह अपनी मां के साथ निर्वासन में उसके गुप्त भागने की व्यवस्था करता है, लेकिन मांग करता है कि यह जोड़ी गुमनामी में रहे और सलीम को कभी पता न चले कि अनारकली अभी भी जीवित है।